Hello, good morning dear students. I hope you are all safe at your home. आशा करती हूँ आप लोग सब सुरक्षित होंगे घर पर और साथ में रिवीजन भी कर रहे होंगे। रिवीजन बहुत ज़रूरी है बच्चों। अब आगे की बात करते हैं। प्रीवियस क्लास में हमने डाइजेशन के बारे में पढ़ा था, डाइजेस्टिव सिस्टम। वहाँ से जो क्वेश्चन बनते हैं उनमें खास है दांत पर से क्वेश्चन जो पुटअप होता है। पूछा गया है कि दांत में मौजूद प्रोटीन का नाम क्या है, या पदार्थ शरीर का सबसे मजबूत भाग क्या है, या कहा जाता है कि एस किस ग्रंथि से स्रावित होता है। तो इसके लिए बच्चों diagram है। सब शरीर का सबसे मजबूत भाग है इनेमल, दांत में मौजूद प्रोटीन का नाम डेंटिन, और एस जिस ग्रंथि से स्रावित होता है वो है फंडिक। तो इस तरह से आशा है आप पढ़ रहे होंगे, रिवीजन कर रहे होंगे। और आज हम स्टार्ट करते हैं उत्सर्जन तंत्र या कहें Excretory system. तो देखें, Excretory system के बारे में पढ़ते ही हमारे सामने ये diagram आ जाता है। उत्सर्जन का मीनिंग आपको क्लियर करवा दिया था जब हमने जैविक क्रियाएं पढ़ी थी। शरीर से अनावश्यक और हानिकारक पदार्थों को बाहर निकालने की प्रक्रिया कहलाती है उत्सर्जन। और इस कार्य में जो अंग भाग लेते हैं वो सब मिलकर के एक तंत्र बनाते हैं, तो ये कहलाता है उत्सर्जन तंत्र। ये आपको diagram दिख रहा होगा, ये एक सिस्टम है, ये सारे अलग-अलग भाग हैं जिसमें आपके ये भाग कहलाता है अरोटा या कहें महाधमनी। ये ब्लड लेकर आता है, रुधिर लेकर आता है और यहाँ से बढ़ जाती है। ये आगे जाकर के जब रीनल में जाता है या किडनी में जाता है तो ये वृक्कीय धमनी कहलाती है, वृक्कीय धमनी। ये आगे जाके इसमें चली जाएगा किडनी, वृक्क, या जिसे हम गुर्दे के नाम से भी जानते हैं। ये यूरेटर्स, किडनी से निकलने वाली नलिकाएं, मूत्रवाहिनी, और ये ओपन होता है आपके यूरिनरी ब्लैडर में। यूरिनरी ब्लैडर या कहें मूत्राशय।
और मूत्राशय लास्ट ओपन होता है यूरिथ्रा या कहें मूत्र मार्ग में। इस तरह से अलग-अलग भाग मिल करके एक सिस्टम बना रहे हैं जो काम कर रहा है अनावश्यक और हानिकारक पदार्थों को अलग करने का। आगे बात करें हम, ये हमने थोड़ी सी संरचना स्ट्रक्चर के बारे में देखा। अब बात करते हैं आगे की उत्सर्जन। उत्सर्जन क्या है? तो उपापचय क्रिया। ये बच्चों ये शब्द पहले भी जिक्र हुआ था, मेटाबॉलिज्म। उपापचय क्रिया के फलस्वरूप ही वेस्ट प्रोडक्ट बनते हैं या कहें बायोकेमिकल जो रिएक्शन है, शरीर के अंदर होने वाली रासायनिक क्रियाएं जिसमें बनने और बिगड़ने की क्रियाएं चलती हैं, उसी के दौरान अनावश्यक और हानिकारक पदार्थ बनते हैं तो वो अलग होते हैं। अगर मेटाबॉलिज्म की क्रिया नहीं होगी तो वेस्ट प्रोडक्ट नहीं बनेंगे, अच्छे पदार्थों में से सेपरेट नहीं होंगे। तो उपापचय क्रिया के फलस्वरूप बने अवशिष्ट उत्पादों का निकलना ही उत्सर्जन कहलाता है। तो यहाँ से जो क्वेश्चन बनता है, जो अंडरलाइन किया हुआ वर्ड है वहीं से, कि उत्सर्जन किस क्रिया का रिजल्ट है, तो आपका आंसर है मेटाबॉलिज्म, उपापचय। अब उत्सर्जन के रूप में मनुष्य किन किन पदार्थों का उत्सर्जन करता है, तो वो कौन कौन से हो सकते हैं? तो उत्सर्जी पदार्थ के रूप में आपके पास जो क्वेश्चन पुटअप होते हैं कि क्या क्या हो सकते हैं, तो वो है amino acid, ammonia, uric acid और यूरिया, इस रूप में होता है। ठीक है, तो आपके क्वेश्चन आता है कि कौन कौन से पदार्थ उत्सर्जी हैं या उत्सर्जी नहीं हैं, तो ये उत्सर्जी पदार्थ कहलाते हैं। ठीक है, नेक्स्ट बात करें, ये आपको स्ट्रक्चर दिख रहा है बच्चों जिसके बारे में अब हम पढ़ रहे हैं। ये तो था शब्द कि हम क्या शब्द पढ़ रहे हैं, ओके, और किसको निष्कासित कर रहे हैं। अब ये काम कौन कर रहा है, तो ये रहा हमारे पास किडनी का स्ट्रक्चर। जब हम किडनी या वृक्क की बात करते हैं, जिसे आप आम भाषा में गुर्दा के नाम से जानते हो, किडनी, ठीक है, और साइंस की लैंग्वेज में से रीनल कहते हैं। जब इसका जिक्र करते हैं तो किडनी या वृक्क की पोजीशन हमारे रीढ़ की हड्डी, जो हम पढ़ चुके हैं कंकाल तंत्र में, रीढ़ की हड्डी के दोनों तरफ कमर वाले भाग में मौजूद होती हैं। इसकी खास बात, ये दोनों संरचना में एक जैसी होती हैं। ठीक है, इनका स्ट्रक्चर एक जैसा होता है, इनका फंक्शन एक जैसा होता है, बस डिफरेंस होता है। तो क्या अंतर है कि एक थोड़ा सा ऊपर होता है, कौन सा? राइट साइड की जो किडनी है वो थोड़ी सी नीचे होती है और लेफ्ट की थोड़ी सी ऊपर। दोनों की सेम पोजीशन नहीं होती है। राइट साइड की जो किडनी है थोड़ी सी नीचे होती है। कारण है due to presence of liver, या कहें यकृत की उपस्थिति के कारण जो राइट साइड की किडनी है या वृक्क है वो नीचे की ओर होता है, बाकी कुछ भी अंतर नहीं है। अगर आप बात करें तो बिल्कुल ये सेम के बीच के आकार की नज़र आएगी, आपको दिख रहा होगा। ये बाहर का एक्सटर्नल व्यू है, बाहर का diagram है, और ये इंटरनल व्यू। थोड़ा सा इंटरव्यू देख लें तो आगे हमें बार बार रिवाइज करेंगे तो हमें याद हो जाएंगी ये चीज़ें। इससे पहले मैंने आपको diagram में बताया था, ये जो बाहर का भाग है ये कॉर्टेक्स कहलाता है और ये अंदर का मेडुला। ये कुछ पार्ट्स दे रखे हैं, ये वेन्स दे रखी हैं आपके, ठीक है। ये रीनल वेन और ये आर्टरी, बाकी का हम जिक्र बाद में करेंगे। इसी के पास से ये यूरेटर निकलती है, यहाँ पे फिल्ट्रेशन का प्रोसेस होता है। अब कैसे है अब आगे देखते चलेंगे। मानव में मुख्य उत्सर्जन अंग एक जोड़ी सेम की आकृति के, तो क्वेश्चन यहाँ से केवल ये बन सकता है कि सेम के और कौन सा सेम, तो या फिर हम इसको कंपेयर कर सकते हैं राजमा, राजमा जो बीन है उसकी तरह। सेम के बीजनुमा गहरे लाल रंग के ये किडनी है। और यहाँ से जो खास क्वेश्चन है स्टडी के बारे में क्वेश्चन आता है। बच्चों जितनी भी स्टडी है उसकी चर्चा हर क्लास में हम करेंगे नेक्स्ट में, ठीक है। नेफ्रोलॉजी, किडनी या गुर्दा का स्टडी क्या कहलाता है, नेफ्रोलॉजी कहलाता है, और उससे संबंधित डॉक्टर को नेफ्रोलॉजिस्ट कहते हैं। जहाँ पर अंडरलाइन है, जहाँ स्टार है बच्चों, वही हमारे क्वेश्चंस हैं। हमारे शरीर में क्या-क्या उत्सर्जी पदार्थ बनते हैं वो हमने देखा। इसके अलावा कौन-कौन से अंग हैं जो उत्सर्जी पदार्थ निकालते हैं, तो वो देखो। स्किन, स्किन क्या काम करता है, हमारे शरीर से जो अनावश्यक जल है वो पसीने के रूप में बाहर निकालता है, जो हमारे शरीर को नहीं चाहिए, खनिज लवण या आप कहें आपके एन ए सी एल वगैरह, वो हमारी बॉडी से बाहर निकालता है। एक्सिस में लीवर की बात करें और यदि पसीने के रूप में बाहर नहीं निकालेंगे तो हमारे शरीर का टेम्परेचर इम्बैलेंस हो जाएगा। दूसरी बात करते हैं लिवर की, तो जैसे जैसे आप स्टडी करोगे या डाइजेशन में देखा होगा कि अगर ऑर्गन अपना काम नहीं करेंगे तो फिर उसमें से अनावश्यक पदार्थ और आवश्यक पदार्थ दोनों मिल जाएंगे, सेपरेशन नहीं होगा। लीवर तो बहुत ही महत्वपूर्ण काम करता है हर एक के अंदर, बहुत सारा कार्य है इसका है। अगर ये काम नहीं करें तो सारे सिस्टम इसी पर ही डिपेंड करते हैं बच्चों। स्प्लिन की बात करें स्प्लिन, प्लीहा, आगे भी पढ़ेंगे। स्प्लिन, प्लीहा, तिल्ली जिसको अलग अलग नामों से जानते हैं, इसे आरबीसी का कब्रिस्तान भी कहा गया है। आरबीसी का जो लाइफ टाइम है वो 120 दिन का है। 120 दिन के बाद जब उसकी डेथ हो जाती है तो ये कहाँ चले जाते हैं, स्प्लिन के अंदर चले जाते हैं और वहाँ उसका आगे का प्रोसेसिंग होता है। ठीक है, तो ये ये ऑर्गन नहीं हुए तो फिर वेस्टेज आरबीसी का कहाँ जाकर रहे। तो इस तरह से आंत की बात कर रहा है तो छोटी आंत और बड़ी आंत, छोटी आंत उसमें से काम की चीज़ें लगती हैं, बेकार चीज़ों को निकाल देती हैं। इसके अलावा कुछ बैक्टीरिया प्रेजेंट होते हैं छोटी आंत के अंदर भी और बड़ी आंत के अंदर, जो कि डाइजेशन में हेल्प करते हैं। इस तरह से ये ऑर्गन हेल्प करते हैं उत्सर्जन के अंदर। फेफड़ों की बात करें तो लंग्स जो काम करते हैं वो है कि ऑक्सीजन को ले रहे हैं एक जगह, तो दूसरी तरफ बेकार हानिकारक गैस को निकाल भी रहे हैं। तो ये कुछ ऑर्गन हैं किसके अलावा, किडनी के अलावा, जो अनावश्यक और हानिकारक पदार्थों को शरीर से बाहर निकालने में मदद करते हैं। उत्सर्जन अंग के अंदर कौन-कौन से अंग शामिल हैं, एक बार हम वापस देख लेते हैं। एक जोड़ी किडनी, एक जोड़ी वृक्क है, एक जोड़ी यूरेटर्स, मूत्रवाहिनी भी एक ही है जो किडनी से निकलती हैं, ये यूरेटर्स, और मूत्राशय इसके अंदर शामिल अंग है। ठीक है, ओके। अगर हम इसका थोड़ा सा जिक्र कर लें तो ये जो बाहर का भाग है बच्चों, ये कॉर्टेक्स कहलाता है। किडनी का बाहर का भाग कॉर्टेक्स, ये हिंदी और इंग्लिश में एक ही रहेगा। कॉर्टेक्स बाहर का भाग है और कॉर्टेक्स से अंदर की तरफ चलें तो वो भाग कहलाता है आपका मेडुला। ठीक है, ये मेडुला है, ये वाला भाग कॉर्टेक्स है और कॉर्टेक्स के अंदर वाला भाग मेडुला कहलाता है। हिंदी और इंग्लिश में यही शब्द है बच्चों। ठीक है, रीनल का मीनिंग आपके वृक्क से लिया जाता है। इसके अलावा आपके ये जो स्ट्रक्चर दिख रहा है इस तरह से ये पिरामिड शेप दिख रहा है, तो ये वृक्कीय पिरामिड कहलाता है। और ये आगे का कोन टाइप स्ट्रक्चर है, ये कहलाता है पैपिली, पैपिली। ठीक है, और ये जो रेड कलर की आपको ट्यूब दिख रही है ये कहलाती है वृक्कीय धमनी, वृक्कीय धमनी कहलाती है, जो वृक्क की तरफ जाती है, वृक्कीय धमनी। और ये जो यहाँ से निकल रही है ये है आपकी वृक्कीय शिरा। और ये जो चौड़ा भाग है ये कहलाता है रीनल पेल्विस। हिंदी और इंग्लिश का नाम एक ही है, पेल्विस। और ये पेल्विस एक सकड़ी नलिका में खुलता है जिसे हम कहते हैं यूरेटर या कहें मूत्रवाहिनी। एक जोड़ी होती है।
और दोनों का काम भी एक जैसा है। अब हमें बात करनी है कि इसके अंदर क्या है जो काम कर रहा है यूरिन को ब्लड से सेपरेट करने का। अब बात करते हैं कि प्रत्येक किडनी के अंदर लगभग लगभग 10 लाख छोटी-छोटी नलिकाएं होती हैं। हर किडनी के अंदर, एक किडनी के अंदर लगभग बहुत फाइन ट्यूब्स होती हैं जिन्हें नेफ्रॉन कहा जाता है इंग्लिश में, और हिंदी में उन्हें वृक्क नलिकाएं या कहें वृक्क के अंदर मौजूद पतली सूक्ष्म नलिकाओं को हम क्या कहते हैं, वृक्क नलिका हिंदी में, और नेफ्रॉन कहेंगे इंग्लिश में। आपके जो क्वेश्चन बनते हैं कंपटीशन एग्जाम में वो नेफ्रॉन से ही बनते हैं बच्चों, ठीक है। वृक्क नलिका या नेफ्रॉन, आपके क्वेश्चन जो पुटअप होता है वो आपके नेफ्रॉन से आता है कि वृक्क के अंदर मौजूद पतली सूक्ष्म नलिकाओं को क्या कहते हैं या उनकी संख्या कितनी है, तो आप बताएंगे 10 लाख, और क्या नाम है, तो नेफ्रॉन। अब नेफ्रॉन की बात करें तो फिर अगेन क्वेश्चन आता है कि ये आपके पास क्वेश्चन हो गया अगेन, उत्सर्जन तंत्र की इकाई क्या है? उत्सर्जन तंत्र की इकाई क्या है, पूरे सिस्टम की इकाई। तो देखो बच्चों, हमेशा पहला आंसर आप दोगे किसको दोगे, नेफ्रॉन को, या हिंदी में लिखा होगा वृक्क नलिका को, पहला आंसर हमेशा वहीं जाएगा। यदि आपके पास ऑप्शन नहीं है, भाई हमें ऑप्शन में नेफ्रॉन नहीं दे रखा है, तो ज़रूर वहाँ पर आंसर दे रखा होगा आपके वृक्क। सेकंड नंबर पर आप आंसर किडनी को दे सकते हो। हमेशा प्रेफरेंस नेफ्रॉन को देंगे पहला, अगर दे रखा है, और सपोज करो दोनों ही दे रखे हैं तो भी आपका पहला प्रेफरेंस किसको जाएगा, नेफ्रॉन को ही जाएगा। तो उत्सर्जन तंत्र की इकाई किसे कहा गया है, नेफ्रॉन को, या कहें वृक्क नलिका को कहा गया है। और ये नहीं है तो फिर आपका किडनी, क्योंकि वृक्क नलिका से ही किडनी बनी हुई है, इसमें मौजूद है। अब बात करें आगे नेफ्रॉन की, कि प्रत्येक वृक्क नलिका या नेफ्रॉन में एक छोटी प्यालेनुमा रचना होती है। अब हम किसकी जानकारी ले रहे हैं, जो पतली नलिकाएं हैं जिन्हें हम नेफ्रॉन कह रहे हैं, उनके बारे में जानकारी ले रहे हैं। प्रत्येक वृक्क नलिका में एक छोटी प्यालेनुमा संरचना होती है जिसे बॉमन संपुट कहते हैं। तो क्वेश्चन आ सकता है आपके कि बॉमन संपुट किसका भाग है, तो बोमन संपुट आपके भाग है उत्सर्जन तंत्र की इकाई या कहें नेफ्रॉन का भाग है। ये बच्चों, ये जो हम यूनिट पढ़ रहे हैं ये है हमारे पास नेफ्रॉन की स्ट्रक्चर, नेफ्रॉन की संरचना।
जो दस लाख हैं उनकी में से एक एक इकाई का स्ट्रक्चर हम देख रहे हैं। ये जो स्ट्रक्चर दिख रहा है आपको, ये स्ट्रक्चर किसका है? नेफ्रॉन का है, वृक्क नलिका का है। ये जो आपको स्ट्रक्चर दिख रहा है, ये देखो, ये नलिका है, ये आपको एक कप शेप दिख रहा है, प्याले जैसा। ये प्याले जैसा जो स्ट्रक्चर दिख रहा है ये कहलाता है आपका बोमन कैप्सूल। हम एक बार लेबलिंग कर लेते हैं तो हमें इजी रहेगा। ये कहलाएगा आपका जो कप शेप स्ट्रक्चर है बोमन कैप्सूल, बोमन संपुट भी कह सकते हैं। बोमन संपुट का जो पीछे का भाग है बहुत ज़्यादा कॉइल्ड है, थोड़ा सा जो कॉइल्ड भाग है ये कहलाता है आपका प्रॉक्सिमल कॉन्वोल्यूटेड ट्यूब या कहें समीपस्थ कुंडली नलिका, प्रॉक्सिमल और ट्यूब यानी नलिका। ये जो आगे का ब्लू कलर का आपको दिख रहा है, ये जो कुंडली वाला नलिका है, ये इसके पास की नलिका, कुंडली नलिका, और ये दूर वाली कुंडली नलिका हो गई तो डिस्टल कॉन्वोल्यूटेड ट्यूब, या इसको हम कहेंगे दूरस्थ कुंडलिनी नलिका, दूरस्थ कुंडलिनी नलिका। ये बोमन कैप्सूल, बोमन संपुट हो गया, इसका पीछे का कुंडलिनी भाग इसी के पास है, इसलिए समीपस्थ कुंडलिनी नलिका, और ये जो भाग है ये दूरस्थ हो गया। और इन दोनों के बीच में बिल्कुल सीधी जो नलिका दिख रही है यू शेप की, ये यू शेप की नलिका कहलाती है लूप ऑफ हैनले या कहीं हैनले लूप। जो ये आपको यू शेप का ब्लू कलर का दिख रहा है, ब्लू कलर का बच्चों, ब्लू कलर का ये है आपका हैनले लूप। और ये जो लास्ट है दूरस्थ या डिस्टल कॉन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल, ये ओपन हो रही है एक बड़ी नलिका में, और ये बड़ी नलिका कहलाती है कलेक्टिंग डक्ट या संग्राहक नलिका। संग्राहक नलिका में ओपन होता है, खुलता है, ये कलेक्ट कर रहा है।
आपको दिखाई दे रहा होगा स्ट्रक्चर में कि जैसे एक नलिका इसमें आकर खुल रही है, ऐसी बहुत सारी अलग अलग नेफ्रॉन की यहाँ पर दूरस्थ कुंडलिनी नलिका आकर के खुलती है और वो लास्ट में आकर के आपके रीनल पेल्विस में खुलती है और वहाँ से यूरेटर में और यूरेटर से यूरिनरी ब्लैडर में चली जाती है। तो ये वाली बात हो गई आपके एक नेफ्रॉन की। अब बात करते हैं, ये जो आपको दिखाया रखा है बोमन कैप्सूल, और वही चीज़ लिख रखी है कि बोमन कैप्सूल से एक कुंडलिनी नलिका निकलती है और एक यू शेप की आकृति बनाती है, जिसे हम क्या कहते हैं, हैनले लूप कहते हैं। हैनले लूप एक बड़ी सीधी वाहिनी में, ये जो लूप है वो बड़ी सीधी वाहिनी में खुलता है, जिसे संग्राहक वाहिका कहते हैं और जिसमें कई नेफ्रॉन की नलिकाएं भी खुलती हैं। सभी संग्राहक वाहिनियाँ क्रमशः वृक्क पेल्विस और मूत्रवाहिनी फिर वहाँ से मूत्राशय में जाकर के खुल जाती है। यहाँ तक हमें समझ में आ गया। अब बात करते हैं आगे की। जो आपको रेड कलर का दिख रहा है ये आपका ब्लड की बात कर रहा है कि ये काम कैसे करता है। प्रत्येक किडनी के अंदर क्या होता है कि धमनी, वृक्कीय धमनी आपने पढ़ा होगा इसमें, तो धमनी निकलती है, धमनी एंटर करती है। आप प्रीवियस वाले diagram में देख सकते हो कि हर किडनी में वृक्कीय धमनी एंटर करती है और एंटर करने के बाद बहुत ज़्यादा ब्रांच हो जाती है, बढ़ जाती है। फिर एक एक ब्रांच एक एक नेफ्रॉन में चली जाती है, एक एक शाखा एक एक नेफ्रॉन में चली जाती है। अब जो एक एक नेफ्रॉन के अंदर जा रही है उसको हम क्या बोल रहे हैं, एफरेंट। ठीक है, एफरेंट आर्टियोल्स या कहें अभिवाही धमनिका। एफरेंट धमनी नहीं है, धमनी अब बढ़ चुकी है और छोटा रूप ले लिया क्योंकि अलग अलग नेफ्रॉन में इसको जाना है, तो एफरेंट आर्टियोल ये नलिका में बढ़ गई है और ये एक नेफ्रॉन के अंदर एंटर करती है। इसे हम कहते हैं अभिवाही धमनिका, जो कि ब्लड लेकर के जा रही है। ये चौड़ी होती है, ये अंदर जा कर के कैप्सूल में बहुत ज़्यादा कुंडलित हो जाती है, बहुत ज़्यादा कुंडलित हो जाती है और एक जाल सा बना लेती है। इस जाल जैसे स्ट्रक्चर को कहते हैं ग्लोमेरुलस। ग्लोमेरुलस। ये हिंदी और इंग्लिश सेम नाम चल रहे हैं, जहाँ हिंदी होगा बच्चों ज़रूर लिखवाऊंगी। तो कहेंगे यहाँ पर एक नेटवर्क है रुधिर केशिकाओं का जाल, रुधिर केशिकाओं का जाल है जिसे ग्लोमेरुलस कहते हैं। और फिर ये वापस से एक नलिका बनाता है जिसे कहते हैं इफरेंट आर्टियोल्स या कहें अपवाही धमनिका।
जब एंटर हुई तो एफरेंट या अभिवाही, और फिर उसने बहुत ज़्यादा नेटवर्क बना लिया केशिकाओं का, जिसको नाम दिया ग्लोमेरुलस, और फिर ग्लोमेरुलस एक वापस से एक ट्यूब बनाता है जिसे नाम दिया गया अपवाही धमनी का। अब ये लेकर के जा रही है। अब ये जो ब्लड है इफ्रेंट, इफ्रेंट आर्टियोल आगे जाकर के बहुत ज़्यादा थोड़ा सा नेटवर्क बना लेती है। किसके ऊपर नेटवर्क बना लेती है? ये नेटवर्क बना लेती है इस लूप के ऊपर, हैनले लूप, समीपस्थ कुंडली नलिका और डीसीटी के ऊपर, पीसीटी और डीसीटी, समीपस्थ कुंडली नलिका और दूरस्थ कुंडली नलिका, पीसीटी और डीसीटी। तो पीसीटी और डीसीटी के ऊपर एक कॉइल बना लेती है और प्लस हैनले लूप पर। अब ये क्यों बना लेती है? और आगे जाकर के ये आपके शिरा के अंदर रीनल वेन में खुल जाती है, रीनल वेन में ही खुल जाती है बच्चों, वृक्कीय शिरा में खुल जाती है। फिर सारी वृक्कीय शिराएं जुड़ करके बाहर निकल जाती है कॉमन बना करके। अब देखो इस तरह से इसका नेटवर्क होता है, ठीक है। यहाँ से ब्लड जाता है और यहाँ पर आकर, यहाँ पर ये जो जा रहा है ना अभिवाही धमनी का, यहाँ से रुधिर जाता है और ये रुधिर यहाँ जाकर के फिल्टर होता है या छनता है। छनने के बाद यहाँ पर क्या आ जाता है बच्चों? यूरिन, और ब्लड यहीं रह जाता है, ब्लड इधर ही रह जाता है और ये ब्लड आगे चला जाता है। इसमें यूरिन के साथ साथ मूत्र के साथ आपके खनिज लवण होंगे, मिनरल्स होंगे, इसके अलावा ग्लूकोज है, एमिनो एसिड्स हैं, क्रिएटिन है, यूरिक एसिड है, ये सब मौजूद होते हैं। प्लस आपके आवश्यक पदार्थ भी मौजूद होते हैं जो यूरिन से चले नहीं जाएं। तो क्या होता है, यूरिन के साथ आवश्यक पदार्थ ग्लोमेरुलस से इस नलिका में छन जाता है, ठीक है, छन जाता है। तो आपके क्वेश्चन आता है कि यूरिन के छनने की क्रिया कहाँ होती है, तो कहाँ होती है? इस ग्लोमेरुलस के अंदर फिल्ट्रेशन की क्रिया होती है। यहाँ से रुधिर से यूरिन सेपरेट हो गया, पर इस यूरिन के अंदर जब ये यूरिन इन नलिकाओं से पीसीटी, हैनले लूप और डीसीटी से पास आउट होता है, गुजरता है, तो उस दौरान क्या होता है, अगर ऐसा ही चला गया तो जब यूरिन यूरेटर से बाहर आएगा, मूत्र नलिका से बाहर आएगा, तो आवश्यक पदार्थ भी यूरिन के साथ बाहर आ जाएंगे। पर ऐसा नहीं होता। हमारी बॉडी का सिस्टम बहुत ग्रेट है बच्चों। ये जो रुधिर केशिकाओं का जाल दिख रखा है, कैपिलरी नेटवर्क, केशिकाओं का जाल है ये, रुधिर केशिकाओं का जाल। अब ये केशिकाओं के जाल में होता क्या है, ये ब्लड है। इस दौरान जब ये यहाँ से गुजर रहा होता है तो यहाँ से जल, मतलब जो एक्स्ट्रा जल हमारी बॉडी से बाहर नहीं चला जाए, तो यहाँ से ये जो जल है वो किस में चला जाता है, इस ब्लड रुधिर कैपिलरी के अंदर चला जाता है। सेम केस ऐसा ही इसमें बच्चों, जो वाटर है, पानी है, वो इस ब्लड के रुधिर केशिकाओं में अंदर चला जाता है। ऐसे ही यहाँ से इनके अंदर नमक, जो मिनरल सॉल्ट है, वो यहाँ से ब्लड के अंदर मिल जाते हैं। इसी दौरान इस यूरिन में से जो आपके एमिनो एसिड है, अमीनो अम्ल है, ग्लूकोज है, ये सब पानी है, पोटेशियम है, ये सब कहाँ चले जाते हैं, वापस से यूरिन में से छन करके इसमें आ जाते हैं। एक तरह से कहें यहाँ से तो जो यूरिन है वो फिल्टर हुआ और यहाँ पर आकर रुधिर के अंदर अवशोषित हो गया, यहाँ से लेकर यहाँ तक, और लास्ट में यहाँ पर आकर आपके हाइड्रोजन आयन, पोटेशियम आयन, ये सब इसमें काम की चीज़ जो काम की नहीं है वो इसमें चली जाती है और यूरिन के रूप में यहाँ पर आ जाता है। तो कुल मिलाकर के अवशोषण हो रहा है इस वाले भाग के अंदर। यहाँ पर ब्लड से यूरिन सेपरेट हो रहा है, फिर यूरिन में जो काम की चीज़ें हैं, काम के तत्व हैं, वो वापस से हमारे ब्लड के अंदर अवशोषित हो जाते हैं, ठीक है, जिससे यूरिन के अंदर केवल पानी की मात्रा रहे और वो भी कम से कम रहे। आवश्यक खनिज पदार्थ या आवश्यक तत्व यूरिन के थ्रू बाहर नहीं चले जाएं। सभी संग्राहक वाहिनी वाली बात हो गई थी। प्रत्येक वृक्क में वृक्क धमनी प्रवेश करती है तथा प्रत्येक नेफ्रॉन के बॉमन संपुट में एंटर करती है, जिसे अभिवाही धमनिका कहते हैं। यहाँ तक हमने देखा था बच्चों। और ये अभिवाही धमनी बार-बार विभाजित होकर महीन केशिकाओं का गुच्छ बनाती है, जिसे हम ग्लोमेरुलस कहते हैं। तो ग्लोमेरुलस क्या हो गया? केशिकाओं का जाल है जो बॉमन संपुट में प्रेजेंट होता है, उपस्थित होता है, ठीक है। ग्लोमेरुलस के बाद ये केशिकाएं वापस से संयुक्त हुई और क्या बनाया उन्होंने? अपवाही धमनिका बनाई, इफरेंट आर्टियोल्स, ठीक है। जो बॉमन संपुट में एंटर कर रही है वो आपकी अभिवाही धमनिका हो गई, एंटर कर रही है वो चौड़ी है, और जो निकल रही है वो आपकी अपवाही धमनिका, और ये दोनों बीच में मिलकर के आपके केशिकाओं का गुच्छ ग्लोमेरुलस बना रही है, ठीक है। अब ये नेफ्रॉन में यहाँ तक आपकी बात हो गई, आपको ये पूरा समझा दिया है, और यहाँ से आपका यूरिन बाहर आता है। नेफ्रॉन में रुधिर के छन्ने की क्रिया होती है, ये आपके क्वेश्चन आता है। रुधिर के छन्ने की क्रिया बार बार आता है।
अल्ट्रा फिल्ट्रेशन की प्रोसेस कहाँ होती है? तो नेफ्रॉन के अंदर होती है। और नेफ्रॉन में भी पर्टिकुलर कहाँ होती है? तो आपके होती है ग्लोमेरुलस के अंदर होती है। नेफ्रॉन में होती है, बिल्कुल होती है नेफ्रॉन में, लेकिन नेफ्रॉन में भी कहाँ होती है? ग्लोमेरुलस के अंदर। अब ये जो यूरिन आ रहा है बॉडी से, देखो यहाँ तक की बात हुई तो यहाँ से सब जगह से ये इसके रीनल पेल्विस के अंदर आपकी ये जो रीनल पेल्विस है, इस रीनल पेल्विस के अंदर सारी जगह का कलेक्ट होकर संग्राहक वाहिनी इधर आकर के खुलती है और फिर रीनल पेल्विस से यूरेटर मूत्रवाहिनी में चला जाता है और यूरेटर से आपके यूरिनरी ब्लैडर में। अब जो यूरिन निकल रहा है उस यूरिन के अंदर कंपोजिशन क्या है? तो पानी का 97 5% यूरिया है, यूरिक एसिड है, इन ऑर्गेनिक सॉल्ट है, ऑर्गेनिक सॉल्ट है क्रिएटिन, ठीक है। आप में इसमें सबसे ज़्यादा जो क्वेश्चन आता है पानी का और यूरी का, यूरिया का, और कौन सा एसिड प्रेजेंट है, ये हमारे लिए तो यही खास है और यही बार बार क्वेश्चन रखते हैं वेटेज के लिए आपके कंपटीशन एग्जाम में। इसके अलावा ये क्रिएटिन किसका भाग है? तो यूरिन का ही पार्ट है, ठीक है। और फिर जो खास क्वेश्चन बनता है आपके वापस से वो है कि यूरिया का संश्लेषण किस अंग में होता है? तो किस अंग में होता है? वो होता है आपके लिवर के अंदर, लिवर के अंदर होता है बच्चों आपके। तो लिवर इसलिए आपके लिए बहुत खास है। यूरिया का संश्लेषण कहाँ होता है? लिवर के अंदर होता है, लिवर यकृत के अंदर। और यूरिया बनने की क्रिया या you, यूरिया बनने का संश्लेषण की जो क्रिया है वो ऑर्निथिन साइकिल कहलाती है। लिख लेते हैं हम किस चक्र के थ्रू होती है, तो उस चक्र का नाम भी लिख लेते हैं, ऑर्निथिन चक्र। इस चक्र में बच्चों क्या होता है, जो हमारा यूरिया ये लिवर है, ये लिवर के अंदर आपके दो भाग अमोनिया के और एक भाग कार्बन डाइऑक्साइड मिल करके यूरिया का निर्माण करते हैं। ऑर्निथिन और यूरिया और पानी इसका लास्ट प्रोडक्ट रहता है। तो दो भाग अमोनिया के और एक भाग कार्बन डाइऑक्साइड। लीवर आपका बहुत खास होता है बच्चों, अगर ये ख़राब हो जाए तो बहुत सारे खास जो इम्पोर्टेंस फंक्शन है वो काम नहीं कर पाएगा। बहुत खास है बच्चों ये लिवर, और लिवर का सही रहना बहुत ज़रूरी है, बहुत ज़्यादा ज़रूरी। इसके लिए आपके लिए गुड एक्सरसाइज होना चाहिए, पानी का अमाउंट आपकी बॉडी में अच्छा होना चाहिए, खान पीन के लिए आपको बैलेंस डाइट मस्ट है। तो यूरिया का संश्लेषण किस ऑर्गन में होता है, ये भी आपसे बार बार अगर आप पेपर उठा करके देखोगे कंपटीशन के तो ये आपको आराम से मिल जाएगा कि यूरिया का संश्लेषण शरीर के किस ऑर्गन में होता है, तो लिवर के अंदर होता है। किस चक्र के थ्रू होता है, तो ऑर्निथिन चक्र कहलाता है, ऑर्निथिन साइकिल कहलाता है, जिसके अंदर दो भाग अमोनिया के और एक भाग कार्बन डाइऑक्साइड मिलकर के यूरिया का निर्माण करता है। अब ये बात होती है ऐसा क्यों करें। देखो बच्चों, जब हम भोजन लेते हैं तो उस दौरान आ, कई अपचित अमीनो एसिड रह जाते हैं जो काम में नहीं आ रहे हैं प्रोटीन के डाइजेशन के दौरान, वो सब कहाँ चले जाते हैं, लिवर के अंदर चले जाते हैं। लिवर में जाने के बाद ये आपके अमीनो एसिड कुछ समय के बाद कन्वर्ट हो जाते हैं अमोनिया के अंदर। अमोनिया चूँकि बहुत घातक है, पॉइजनस है, तो शरीर में नुकसान नहीं पहुंचाए, तो ये लीवर क्या काम करता है और शरीर के अलग अलग भागों से आई हुई कार्बन डाइऑक्साइड इन खराब गैसेस को एक साथ कंबाइन करके प्रोसेस करके वो कम घातक पदार्थ में निर्माण कर देता है, जिसे यूरिया कहते हैं। यूरिया इतना नुकसान नहीं करता है जितना कि ये करता है। तो अमोनिया जो हानिकारक गैस है उसको कम हानिकारक पदार्थ यूरिया के अंदर बदल देता है। कौन? लीवर। अगर लीवर अपना काम नहीं करे तो इसका अर्थ क्या निकलेगा? इसका मीनिंग है बच्चों कि ये अमोनिया या विषाक्त पदार्थ ब्लड के साथ मिल जाएंगे और यूरिन से उनका सेपरेशन नहीं होगा, पूरे ब्लड के अंदर वो बिना फिल्टर हुए ऐसे के ऐसे मूव करते रहेंगे। और लास्ट रिजल्ट क्या आएगा कि आपका शरीर के अंदर पानी भर जाएगा, पॉइजन की मात्रा बढ़ जाएगी। ठीक है, आगे बात करें, यूरिन का कलर पर क्वेश्चन आता है कि यूरिन का कलर क्या होता है और उसके पीछे कौन जिम्मेदार है। तो यूरिन का रंग पीला होता है, किस वर्णक के कारण है? तो यूरोक्रोम वर्णक के कारण। यूरोक्रोम एक वर्णक है, पिगमेंट, तो यूरोक्रोम वर्णक की प्रेजेंस के कारण इसका रंग पीला होता है। एक व्यक्ति लगभग एक दिन के अंदर एक से डेढ़ लीटर यूरिन का निष्कासन करता है और ये ज़रूरी है। ये बच्चों उस केस के अंदर है जब एक व्यक्ति, मतलब जब ये हम बात करते हैं, डिस्कस करते हैं, तो हम बात कर रहे होते हैं हेल्दी पर्सन की, एक स्वस्थ व्यक्ति की बात कर रहे हैं। तो एक स्वस्थ व्यक्ति जब एक दिन में लगभग एवरेज पाँच से छः लीटर पानी का यूज़ कर रहा है, उस दौरान वो एक से डेढ़ लीटर यूरिन का निष्कासन करता है। और यदि पूरे दिन में एक व्यक्ति एक से डेढ़ लीटर ही पानी ले रहा है, तो आप सोच लो वो क्या करेगा। तो आपके क्वेश्चन ये हैं। नेक्स्ट, कितना लीटर, अ, कितना लीटर अमाउंट लेता है, तो डेढ़ लीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन फिर आपके पुटअप होता है, यूरिन की नेचर कैसा है? तो यूरिन का नेचर लगभग थोड़ा सा एसिडिक ही होता है, 4.5 एसिडिक। पर बच्चों यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन और भी बन सकता है, जनरल की बात कर रहे हैं। ये नेचर, प्रवृत्ति, प्रकृति यूरिन की डिपेंड करती है आपके वातावरण और खान पीन पर। अगर आपके खान पीन के अंदर बहुत ज़्यादा चिकनाई है या फिर अल्कोहलिक, चाय, कॉफ़ी पदार्थ हैं, तो बहुत ज़्यादा आपका यूरिन का नेचर कैसा हो जाएगा, एसिडिक हो जाएगा। ये डिपेंड करता है। या फिर पानी का अमाउंट आप बहुत इनटेक कम कर रहे हो, उस दौरान भी क्या होगा, अम्लीय नेचर रखेगा और इसका रिजल्ट क्या निकलेगा, आपके यूरिनरी पार्ट के अंदर जलन होने लग जाएगी। नेक्स्ट अगेन फिर क्वेश्चन की बात होती है, नेचर की बात हो गई, कितना यूरिन एक्सक्रीट करता है वो। वैसोप्रेसिन हार्मोन ऑलरेडी आपके पूरे नोट्स के अंदर हाईलाइट किया हुआ है, जहां पर क्वेश्चन पुटअप होते हैं बच्चों, कि वैसोप्रेसिन हार्मोन वृक्क नलिकाओं में जल का पुनर्अवशोषण करके, रीअब्जॉर्प्शन करके यूरिन की मात्रा को कम करता है। इस क्रिया पर किसका कंट्रोल रहता है? तो आपके इस लाइन पर, इस सेंटेंस में दो क्वेश्चन पुटअप होते हैं, न्यूरल और एंडोक्राइनल कंट्रोल। तो पहला है कि जल का पुनर्अवशोषण कौन सा हार्मोन करता है, तो वैसोप्रेसिन हार्मोन, पहला क्वेश्चन। ये बात समझें क्या कह रहा है, जब आपका यूरिन बन जाता है और यूरिन सेपरेट हो जाता है, यूरिन ब्लड से फिल्टर हो जाता है, ब्लड से फिल्टर हो गया और फिल्टर होकर के अवशोषित भी हो गया और उसमें से पानी वानी सब ब्लड के अंदर चला गया जितना ज़रूरत था। और जब यहाँ पर यूरेटर में ट्रांसफ़र करना होता है या पेल्विस में, तो उससे पहले, ठीक है, यहाँ पर पेल्विस में डालने से पहले ये जो हार्मोन है कोशिश करता है कि हमारे शरीर से कम से कम पानी का अमाउंट बाहर जाए। तो ये हार्मोन क्या काम करता है, यूरिन तो ऑलरेडी पानी ही है, फिर भी उसमें से यानी यूरिन में से जल का पुनर्अवशोषण करके, ये यूरिन है, वृक्क नलिकाओं में यूरिन में से पुनः जल का अवशोषण करके ये क्या काम करता है, यूरिन की मात्रा को कम करता है। जल का है, सही है, सही है, जल का ही लिखा हुआ है।
देखिए आगे, गो थ्रू दिस पेज। सामान्यतः मूल मूत्र अम्लीय प्रकृति का होता है, ठीक है, देखा था। और ये किस कारण से और अम्लीय नेचर का हो सकता है, ये डिपेंड करता है हमारे पेय पदार्थों पे, हमारे खान पीन पर। अगर हमारे भोजन में अल्कोहलिक, चाय, कॉफ़ी, ऑयली सब्सटेंस की मात्रा ज़्यादा होगी तो यूरिन का नेचर एसिडिक हो जाएगा, या फिर कहें पानी का अमाउंट अगर हम कम ले रहे हैं तो भी क्या रहेगा, एसिडिक नेचर, और यूरिनरी प्रॉब्लम क्रिएट हो जाएगी। नेक्स्ट बात करते हैं, जब यूरिन एक्सक्रीट किया जाता है तो उससे पहले, ठीक है, ये नेफ्रॉन क्या काम करते हैं, तो नेफ्रॉन से, नेफ्रॉन में यूरिन से, मूत्र से जल का, वृक्क नलिकाओं में जल का पुनः अवशोषण करा जाता है, ठीक है। जल का पुनर्अवशोषण किसमें से किया जा रहा है, तो यूरिन से किया जा रहा है, और ऐसा करने से यूरिन की मात्रा कम हो जाएगी। यूरिन का मीनिंग है पानी की, ठीक है। और इस पूरे काम पर कौन सा हार्मोन काम कर रहा है, तो वैसोप्रेसिन हार्मोन काम कर रहा है, वैसोप्रेसिन। तो आपके क्वेश्चन आता है कि जल का पुनर्अवशोषण किस हार्मोन के थ्रू होता है, तो आप आंसर दोगे वैसोप्रेसिन हार्मोन। इस पर जो दूसरा क्वेश्चन बनता है वो ये है कि वैसोप्रेसिन हार्मोन का दूसरा नाम क्या है, तो हम कहेंगे ए डी एच। इसका नाम लिख लें anti diuretic hormone, anti diuretic hormone. तो एंटी डायूरेटिक हार्मोन या वैसोप्रेसिन हार्मोन जो यूरिन में से जल का पुनर्अवशोषण करके यूरिन की मात्रा को कम करता है। हमारे बच्चों बॉडी का सिस्टम इतना ग्रेट है कि कह नहीं सकते। ऑलरेडी इंसान जब पानी कम भी ले रहा है फिर भी, फिर भी कोशिश करता है सिस्टम कि पानी की कमी शरीर को कम से कम हो। और क्या चाहिए, तो कमी किस में है, हम में। हमारा प्रोसीजर सही नहीं है, हमारा रूटीन सही नहीं है। अगेन जो क्वेश्चन बनता है फिर सुने कि इस क्रिया पर किसका कंट्रोल रहता है, किस सिस्टम का। तो फिर क्वेश्चन है इस क्रिया पर न्यूरल या कहें तंत्रिकीय और एंडोक्राइन एंडोक्राइनल कंट्रोल रहता है। तंत्रिकीय जो हम नर्वस सिस्टम में देखेंगे उसकी कमांड रहती है, या कहीं नर्वस का, ब्रेन का। और दूसरा है हार्मोन्स। हार्मोन और तंत्रिका तंत्र वाला भाग दोनों मिलकर के इस काम को प्ले करते हैं या कंट्रोल में रखते हैं। तो किसका नियंत्रण रहता है जल का पुनर्अवशोषण पर? तो हम कहेंगे तंत्रिकीय, और दूसरा है आपके अंतःस्रावीय ग्रंथि का, या कहें दूसरे शब्दों में हार्मोन का। तो कैसी प्रकृति थी, कौन कंट्रोल कर रहा है और क्या फंक्शन कर रहा है, यहाँ पे जो अंडरलाइन की हुई है यही अपना आप में क्वेश्चन है बच्चों, ध्यान रखेंगे। और प्रत्येक वृक्क में लगभग 10 लाख अति सूक्ष्म नलिकाएं होती हैं, जिसे वृक्क नलिकाएं या नेफ्रॉन कहते हैं। तो आपके क्वेश्चन आता है कि एक वृक्क और एक किडनी के अंदर लगभग कितनी नेफ्रॉन्स होती हैं, तो लगभग 10 लाख नेफ्रॉन्स होती हैं। और ये 10 लाख नेफ्रॉन्स के अंदर क्या होता है, वृक्क के छन्ने की क्रिया होती है, रुधिर के छन्ने की क्रिया। एक शब्द बार-बार माइंड में आ रहा होगा बच्चों आपके, रुधिर के छन्ने की क्रिया। तो जो रुधिर के छन्ने की क्रिया है या हम कहें फिल्ट्रेशन की क्रिया, कहाँ पर हो रही है? एक्चुअल में राइट वन आंसर इसके लिए अल्ट्रा लगाना बेस्ट रहेगा, अल्ट्रा फिल्ट्रेशन। तो रुधिर के छन्ने की क्रिया या कहें अल्ट्रा फिल्ट्रेशन, फिल्ट्रेशन की क्रिया कहाँ हो रही है? तो राइट वन हमेशा पहला आंसर अगर आपके ऑप्शन में दे रखा है तो वो आपके ग्लोमेरुलस, ठीक है, ग्लोमेरुलस से होती है बॉमन संपुट के अंदर। दूसरी चीज़, अगर आपके ऑप्शन में ये नहीं है तो आपके पास आंसर चला जाएगा नेफ्रॉन। मैंने आपको दोनों चीज़ें बता दी हैं, कंपटीशन में दोनों आए तो आप परेशान नहीं होंगे, बिल्कुल भी नहीं होंगे, टेंस नहीं होंगे, ठीक है। नेफ्रॉन करेंगे सेकंड वाले में, और दोनों ऑप्शन दे रखा है तो ग्लोमेरुलस रहेगा ही, केशिकाओं का गुच्छा रहेगा, ठीक है, ये है। और कहें कि नेफ्रॉन के भाग कौन-कौन से हैं, तो नेफ्रॉन के भाग में आपने देखा भी था, एक बार रिवाइज कर लेते हैं कि वृक्क नलिका का भाग किससे मिलके बना हुआ है। तो वृक्क नलिका का जो भाग है वो आपके <clears throat> या वृक्क नलिका के भाग कौन-कौन से हैं, मैं आपके लिख देती हूँ इजी करने के लिए। बॉमन संपुट, आशा है आपको समझ में आ रहा होगा और याद भी आ गया होगा, बॉमन संपुट। इसके बाद ये बॉमन संपुट एक नलिका में खुलता है जिसे कहते हैं समीपस्थ कुंडलिनी नलिका, समीपस्थ कुंडलिनी नलिका, पीसीटी। फिर ये पीसीटी यू शेप का टर्न लेती है, Henle loop, Henle loop. Loop से वैसे ही बच्चों आपको याद आ जाएगा, सीधी जो रेखा है। और ये हेनले लूप आपके डीसीटी में ओपन होती है, दूरस्थ कुंडलिनी नलिका। और लास्ट ये जो डिस्टल कॉन्वोलेटेड ट्यूब्यूल है वो आपके ओपन होती है संग्राहक वाहिनी के अंदर, इस तरह से। और यहाँ पर आकर के बहुत सारी नेफ्रॉन्स की संग्राहक वाहिनी ओपन होती है और फिर वहाँ से यूरेटर और यूरिनरी ब्लैडर के अंदर चला जाता है और time to time urinary bladder या मूत्राशय से यूरिन एक्सक्रीट हो जाता है। ठीक है, तो ये हमने देखा एक्चुअल में हमारे नेफ्रॉन के अंदर या कहें वृक्क नलिका के अंदर दो क्रियाएं होती हैं। एक होती है छन्ने की क्रिया और दूसरी होती है अवशोषण की क्रिया। रुधिर के छन्ना, रुधिर से यूरिन का छन्ना वो ग्लोमेरुलस के अंदर होता है। यूरिन अलग सेपरेट हो जाता है और जो ब्लड है, ब्लड के अंदर काम की चीज़ें अवशोषित होकर के वापस से शिरा के थ्रू चला जाता है अलग-अलग पार्ट के अंदर। तो आज के लिए इतना ही बच्चों, आशा है आप इसको रिवाइज़ करोगे, इस पर जोर दोगे, diagram को समझोगे और ख़ास तौर पर जो क्वेश्चन पुटअप होते हैं अंडरलाइन किए हुए हैं उन पर एक बार नोटिस करोगे। और कल हम बात करेंगे आगे रेस्पिरेशन की, respiratory system. Thanks, stay home, stay safe.